पते बाद में करोना वाइरस का एक संदिग दमरीज सामने आया है इतली से लोटा एक परिवार के 11 लोगों में से एक डेड़ साल के बच्चे में करोना के लक्षन मिली है जिसके बाद बच्चे को आइसोलेशन वाट में रखा गया है बच्चे के सैंपल लेकर जाच के लिए लैब भेज दी गए हैं डोक्टरों की टीम लगातार बच्चे के स्वास्ते पर नजर बनाए हुए है जिला महामारी अधिकारी डोक्टर विश्णों ने बताया कि उच्विभाग की और से उनके पास इटली से फतेह बाद आने वाले 11 लोगों की सुची विली थी सुची क के अधार पर उन लोगों की तलाश कर उनकी जाच की गई जिन में दस लोगों में किसी तरह की कोई लक्षन नहीं मिला है जबकि डेड़ साल के बच्चे में खासी जुकाम की शिकायत मिलने पर उसी फतेबाद के नागरिक अस्पताल के आईसोलेशन वाट में रखा गया है हरियाना सरकार ने करोना वाइरस को लेकर इतिहाती कदम उठाती हुए करोना वाइरस को महामारी घोशित कर दिया है हर जीले के सरकार एस्पतालों में आईसोलेशन वाट बनाए गए हैं सरकार ने रहलिया धार्मिक आयोजनों खेल आयोजनों वह भीट भाड़ वाली जग इसकी हो पाएगी तब तर इसको अब्जर्वेशन में अमने निगराने में आइसुलेशन वाड जो कि जी एच पतियावाद में त्यार किया गया उसके अंदर रखा हूँ यह इस तरह के रूटीन जो कोरोना के सस्पेक्टिड केस में जो पाए जाते हैं जैसे की थोड़े खांसी होना नजला जो काम इस तरह के हैं लेगिन जब तक कि यह पूश्टी नहीं हो और कन्फरमेशनल के तब तक कहना बड़ा मुस्किल है कि लिए ऐसे ही लेटेश को पान आधेस राजगारान अच्राइब कर आपान्स